Hello friends, देखिए आज के इस वीडियो में अपन बात करेंगे calcarea phosphorica 6x medicine के बारे में। यह जो मेडिसिन है होम्योपैथिक मेडिसिन है। आज अपन इस वीडियो में बात करेंगे कि कौन कौन सी समस्याओं से राहत पाने के लिए इस मेडिसिन का उपयोग किया जाता है। तो देखिए इसमें जो कंपोजिशन दिया गया है calcarea phosphorica आखिर क्या काम करता है, तो यह एक प्रकार का होम्योपैथिक कंटेंट है जो कि अपने दांत और हड्डियों को मजबूत बनाए रखने में मदद करता है। यह शिशुओं, बच्चों और जो एडल्ट पर्सन रहते हैं उनकी हड्डियों में कमजोरी आ जाती है, उनके दांत निकलने में बहुत ज़्यादा समस्याएं होती हैं, तो इन जो सारी समस्याओं से राहत पाने के लिए यह जो मेडिसिन है यह प्रिस्क्राइब की जाती है। बात करें आखिरकार कौन कौन सी समस्याओं से राहत देने में मदद करती है, तो देखिए छोटे बच्चों में तो दांत निकलते समय होने वाले दर्द से राहत देने का काम करती है, ताकि बच्चों के जो दांत है बहुत ईजिली बाहर आ सकें। इसके अलावा दांत निकलते समय बच्चों में डायरिया वगैरह की समस्या, फीवर वगैरह की समस्या भी देखने को मिलती है, तो उससे भी राहत देने का काम करती है। बच्चों की ग्रोथ को भी बढ़ाने का काम करती है, क्योंकि यह जो टेबलेट है शरीर के अंदर कैल्शियम की पूर्ति करती है, यानी कि जो शरीर के अंदर जो कैल्शियम की कमी हो जाती है तो उसकी पूर्ति करने में मदद करती है। तो बच्चों के दांत निकलते समय उनके बहुत ही ज़्यादा चिड़चिड़ापन जैसी समस्याएं होती है, दर्द वगैरह होता है, तो इन सारी समस्याओं से राहत देने में मदद करती है। इसके अलावा देखिए जो एडल्ट पर्सन रहते हैं उनकी हड्डियां कमज़ोर हो जाती है, हड्डियों में दर्द वगैरह रहता है या फिर हड्डियां टूटने लग जाती है, तो हड्डियों को मजबूत करने के लिए भी डॉक्टरों द्वारा यह जो टेबलेट है यह प्रिस्क्राइब की जाती है। यह जो टेबलेट है बच्चों में दांत के धीमे विकास को, हड्डियों के टेढ़ेपन को, या फिर कई बार रीढ़ की हड्डी में दर्द वगैरह, तो इन सारी समस्याओं से राहत देने में मदद करती है। कई बार देखिए इस टेबलेट को लेने के बाद मैंने बताया भूख नहीं लगने जैसी समस्याएं, डायरिया, चिड़चिड़ापन, बुखार जैसी समस्याएं, इन सारी समस्याओं को रोकने में मदद करती है। तो यह जो टेबलेट है होम्योपैथिक मेडिसिन है, इसका उपयोग बच्चों में भी किया जाता है, एडल्ट पर्सन यानी कि जो वयस्क पर्सन है उनमें भी इसका उपयोग किया जाता है। उनमें कैल्शियम की पूर्ति करने में मदद करती है, उनकी हड्डियों में होने वाले दर्द को ठीक करने में, या फिर उसकी रीढ़ की हड्डी में कोई दर्द हो रहा है तो हड्डियों के अंदर जो कैल्शियम की कमी हो जाती है तो कैल्शियम की पूर्ति करने में यह जो टेबलेट है प्रिस्क्राइब की जाती है। इसके अलावा देखिए मैंने आप सभी को बताया बच्चों के अंदर जो दांत निकलने की जो समस्याएं रहती है, ताकि उनके दांत बहुत ही आसानी से बाहर निकल जाएं, तो बच्चों के अंदर जो समस्याएं होती है उनसे राहत देने का काम करती है और बच्चों की जो हेल्थ है उसको भी मेंटेनेंस बनाए रखने का यह जो टेबलेट है काम करती है। देखिए यह जो टेबलेट है आपको इसके नाम से calcarea phosphorica 6x के नाम से नॉर्मली हर मेडिकल स्टोर पर अवेलेबल हो जाती है। देखिए अपन इस टेबलेट की डोज के बारे में बात करें तो इन्फेंट्स के अंदर यानी कि जो बिल्कुल छोटे बच्चे होते हैं, न्यू बोर्न बेबी, उनको यह जो टेबलेट है जिनकी एज 6-7 महीने हैं तो उनको यह जो टेबलेट है 2 टेबलेट दिन में 2 बार लेने की सलाह दी जाती है।
और जो चिल्ड्रंस हैं यानी कि बच्चे हैं उनको यह जो टेबलेट है 2 टेबलेट 4 बार लेने की सलाह दी जाती है दिन में। और जो एडल्ट पर्सन है उनको 4 टेबलेट 4 दिन में 4 टाइम लेने की सलाह दी जाती है। तो डोज पेशेंट की कंडीशन को देखते हुए डिसाइड की जाती है। यह मैं एक्चुअली डोज आपको बता नहीं रहा हूँ, लेकिन यह डोज डॉक्टर प्रिस्क्राइब करते हैं। लेकिन यदि कोई बच्चा है उसकी कंडीशन को देखते हुए इसकी डोज को भी चेंजेस किया जा सकता है। यह जो टेबलेट है बच्चों में बहुत ही अच्छे रिजल्ट देने के काम करती है। उनकी बोन्स में होने वाले दर्द से राहत देने का काम करती है। दांत निकलने में जो समस्याएं हो रही है उन सारी समस्याओं से राहत देने में मदद करती है। इसके अलावा यदि कोई एडल्ट पर्सन उसकी हड्डियों में दर्द वगैरह या फिर शरीर के अंदर कैल्शियम की कमी हो गई है तो उन सारी समस्याओं से राहत देने में मदद करती है। ये कई बार देखिए नाखून निकलने में बहुत ज़्यादा समस्याएं होती हैं, दांत निकलने में बहुत ज़्यादा समस्याएं होती है बच्चों की, तो यह जो टेबलेट है इन सारी समस्याओं से राहत देने में मदद करती है। रिजल्ट आपको इस टेबलेट के बेहतरीन देखने को मिलते हैं। आपको हर मेडिकल स्टोर पर यह जो टेबलेट अवेलेबल हो जाती है। तो देखिए मैंने आप सभी को इस वीडियो में बता दिया है calcarea phosphorica 6x tablets के बारे में कि कौन कौन सी समस्याओं से राहत पाने के लिए यह जो टेबलेट है डॉक्टर द्वारा प्रिस्क्राइब की जाती है। पूरी जानकारी मैंने आपको इस वीडियो में दे दी है। तो यदि आपको इस वीडियो से थोड़ी भी नॉलेज मिली तो यार वीडियो को जरूर से जरूर लाइक कर देना और चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा देना ताकि जब भी हम अगला वीडियो डालें तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद।